अगुस्ता वेस्टलैंड का मामला एक वार फिर से उचल रहा है और इस पर अब राजनीतिक का बयान भी आने लगे हैं यह वी वी आईपी हेलिकॉप्टर डील थी जिसे लेकर बीजेपी ने कॉंग्रिस पर निचाना साथ है इसमें आपको जानकारी है कि अपने कम्मिनिकेशन के अंदर क्रिशन मिशेल लिखते हैं 28 अगस्त 2009 में वी हैव प्रेशराइस तप्राइम मिनिस्टर थू दपार्टी एलीट हमने प्रदान मंतरी को के ओपर दबाव बनाया है पार्टी के वरिश्ट लोगों द्वारा वो लिखते हैं कि उनकी एक मुलाकात हुई एक इटायलियन लेडी के बेटे से इटालिन लेडी सन उन्हें कहा कि वो जो बेटा है वो अगला प्रधानमंतरी बनेगा और पार्टी अपनी ताकत में दिनों दिन बढ़ती जा रही है और उन्हें कहा कि उन बेटे से मुलाकात करके उनको कहा गया कि अपनी मा से उनको वो समझाएं इस बात को कि ये डील थू होनी चाहिए और उन्हें यकीन है कि ये डील थू होगी आगे ये भी लिखते हैं कि प्रधानमंतरी के दफ्तर के ओपर दबाव बनाया जा रहा है इन एलीट जो पार्टी के वरिष्ट नेता है उनके द्वारा और केवल प्रधानमंतरी रही फैनाइन्स मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर के ओपर भी दबाव बनाया जा रहा है जो धारा है पेमिट का वो है मिशेल क्रिश्चन मिशेल और उसमें वो साफ शब्द लिखते हैं फैमिली एफ एम और उसको अब कन्फ्यूस करने की कोशिश करी जा रही है कि फैमिली आप जानते हैं कि जब एक वरिष्ट पार्टी की बात करते हैं उस पार्टी के अंदर एक इटालियन लेडी के बेटे की बात करते हैं तो कौन सी पार्टी की बात हो रही होगी और उसमें वो फैमिली जब वर्ड आता है तो वो एरचीफ मास्टर त्यागी की एरचीफ मास्टर त्यागी की फैमिली तो नहीं हो सकती तो ये सारा का सारा घटना करम और खासतर से जह शब्द A.P. लिखा है उन्होंने अपने जो बयान उन्होंने दिया है उसमें भी वोला है कि ये एहमद पटेल है फैमिली F.A.M. जो लिखा है वो फैमिली है और टोटल जो पेमिंट होना है वो साथ सो करोड रुपे पेमिंट होना है ये बहुत दुख की बात है कि एक तरफ हमारे जवान अपना बलिदान देते हैं देश की रक्षा करने के लिए और दूसरी तरफ जिन लोगों को सत्ता की जिम्मेदारी दी जाती है वो सेना को एक्विप्ट करने की जगे गोटालों के जो डील करते हैं वो गोटालों के सोच बचार करके करते हैं जहां जीब गोटाला, बफोर्स गोटाला टाटा ट्रक गोटाला, स्कॉर्पियन पंडूबी गोटाला से अब अगस्ता वेस्टलेंड गोटाला इस सारे के सारे कॉंग्रेस के समय और सारे के सारे रक्षा मंतराले से सम्मंदित ये गोटाले